हेलो एवरीवन, आज हम सिलेंडर से ही एक और सवाल बनाएँगे जो क्लास टेंथ वालों के लिए स्पेशली है ये। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। A well with seven metre diameter is dug twenty metre deep. A platform of twenty two metre by fourteen metre is made from the earth taken out of it. Then find the height of platform. तो देखते हैं सॉल्यूशन में क्या करना है हमको। सबसे पहले एक हमने वेल बनाया हुआ है, इसका जो डायमीटर है वो दिया हुआ है, इसे हम लिखते हैं, चलिए मार्क करते हैं डी, या इसे हम लिखेंगे two R equal to seven metre, ये दिया हुआ है। और क्या दिया हुआ है, इसे हम जो है ट्वेंटी मीटर जो है इसे डीप करना है, खोदना है इसे। और इसी तरह से हमें जो है प्लेटफॉर्म जो है बनाया हुआ है, इसका भी डायमेंशन देख लेते हैं। एक प्लेटफॉर्म है, इसका 22 बाई 14 मीटर ये साइज़ है, तो हम लिखेंगे इसे 22 मीटर और हाइट दी हुई है 14 मीटर। अब हमें क्या करना है, प्लेटफॉर्म की हाइट मालूम करना है। तो क्वेश्चन में ये समझने वाली बात है कि सबसे पहले ये देखेंगे कि हमें एक वेल, अ, खोदने में, डिग करने, डग करने में कितना वॉल्यूम जो है अर्थवर्क लगता है, मतलब मिट्टी जो है कितनी लगेगी, और वो जो मिट्टी निकलेगी उसी से हम क्या करेंगे, एक प्लेटफॉर्म तैयार करेंगे। इसका लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है, लेकिन हाइट हमको मालूम करना है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे गिवन डायमीटर डी, या इसे हम लिखेंगे टू आर, वेल का दिया हुआ है, कितना लिखा हुआ है, सेवन मीटर।
ये है वेल, जिसे हिंदी में कुआँ कहेंगे, ये दिया हुआ है और इसके बाद इसकी हाइट दी हुई है ट्वेंटी मीटर जो है हाइट, या इसे हम डेप्थ भी कहेंगे। ये हमें डग करना है। इसका मतलब ये हुआ कि वेल जो है वो आएगा सिलेंड्रिकल शेप में। तो हम क्या निकालेंगे सबसे पहले, वॉल्यूम ऑफ वेल, जो कि सिलेंड्रिकल शेप में है। इसका फार्मूला होता है, हम इसे लिखेंगे V one pi R square H. अब हम इसमें मान रखेंगे, पाई इक्वल टू होगा बाईस बटे सात, twenty two upon seven into R जो दिए हुए है ये है seven into seven metre, sorry इससे हम आर इक्वल टू लिखेंगे सेवन बाई टू, इसे हम कहेंगे थ्री पॉइंट फाइव मीटर, या हम लिख सकते हैं इसको seven by two into seven by two into height ये दी हुई है ट्वेंटी मीटर। तो चलिए देखते हैं क्या आता है इसमें। ये हो जाएगा हमारे पास टू टू चार फोर, फोर फाइव द ट्वेंटी, सेवन सेवन हो गया। ये हो जाएगा हमारे पास twenty two into seven into five. अब हम इसे लिख सकते हैं twenty two into thirty five. ये हो जाएगा volume of the well cubic metre में। अब हम देखते हैं कि प्लेटफॉर्म जो है इतने ही वॉल्यूम का हमें प्लेटफॉर्म बनाना है जितनी मिट्टी वेल को डग करने से निकलती है। तो वेल का वॉल्यूम आ गया हमारे पास में। अब हम प्लेटफॉर्म के बारे में लिखेंगे। गिवन क्या दिया हुआ है, given A equal to twenty two metre, B is equal to फोर्टीन मीटर और इसकी जो हाइट है सी वो हमें मालूम करना है। अब हम ये देखते हैं कि प्लेटफॉर्म जो है वो प्लेटफॉर्म इस किस शेप में है ये? ये है क्यूबाइडल शेप में है ये। तो क्यूबाइडल में वॉल्यूम ऑफ द क्यूबाइडल क्या होता है, जिसे हम लिखेंगे V two is equal to A into B into C. ये हो जाएगा twenty two into fourteen into small C. ये हो जाएगा प्लेटफॉर्म का वॉल्यूम, जिसमें हमें हाइट जो है सी मालूम करना है, क्योंकि क्या है हमें जो है क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमें क्या करना है, प्लेटफॉर्म इज मेड, प्लेटफॉर्म बनाना है हमें फ्रॉम द अर्थ, मतलब हो गया मिट्टी, टेकन बाय वेल। तो हम क्या लिखेंगे, दोनों की क्वांटिटी जो है वो बराबर करेंगे, क्योंकि जितनी मिट्टी वेल से निकल रही है उतनी ही मिट्टी का हम प्लेटफॉर्म बनाएंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे volume of well equal to volume of platform. Volume of well हमारे पास आ गया है V one equal to V two, हम इसे लिखेंगे। वी वन है हमारे पास में Twenty two multiplied by thirty five equal to V two बराबर है हमारे पास twenty two into fourteen into C. अब देखते हैं क्या कैलकुलेट कर सकते हैं इसमें। ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू डिवाइड हो गया। अब हमारे पास बचता है thirty five upon fourteen equal to C, या इसे हम लिख सकते हैं सी इक्वल टू, यहाँ पर करेंगे सॉरी सेवन टू जा ट्वेंटी, सेवन टू जा फोर्टीन और सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो हम इसे लिखेंगे फाइव बाई टू। अब इसे हम लिख सकते हैं टू पॉइंट फाइव मीटर, क्योंकि जितने भी डायमेंशंस हैं सब मीटर में दिए हुए हैं। इसका मतलब ये हुआ, आंसर क्या आएगा इसका, the height of platform is 2.5 metre, जो हमें फाइंड करना था। ये हो गया इस सवाल का सॉल्यूशन। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवालों के साथ। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए जिन्होंने नहीं किया है, और फिर इसी तरह से सवाल देखते जाइए। Thanks all.